कोश्चन यह गर है कि x² प्लस 1 अपन में x² 6 है जहां पर x जो है 0 से बड़ा है और 1 से छोटा है यह condition आपको ध्यान में रखना है 0 से बड़ा और 1 से छोटा है तो में x के पावर 4 माइनस 1 अपन में x के पावर 4 की value आपसे पूछी गई है तो इसकी value कैसे निकाल सकते है एक ट तो x² प्लस 1 अपन में x² 6 है तो हमें दे रखा है अल्रेडी एक प्लस 1 अपन में x केसे निकालेंगे अगर यह value दे रखा है यहां से मैं leaf देता हूं तो अगर इससे हमें equals to k दे रखा है तो x प्लस 1 अपन में x क्या होता है root अंडर होता है क्या आपका k क्या होता है two होता है और x-1 अपन में x निकालना होता है क्या हूं एक एक प्लस 1 अपन में x कितना हो जाएगा 6 अप्लस 2 आठ root अंडर 8 को मैं लिख सकता हूं अब यहां पर ही छीज़े जो है इसको लिख सकता हूं चैनल क्या है आपका यह कीतना हो जाएगा रूट के अंडर 4 तो इसको बाहर निकालेंगे तो प्लस माइनस 2 निकलेगा थिके ? 24 root 3 sorry sorry 24 root 2 root 2 root 8 root 8 होता है तो जाएगा 24 root 2 अब देखो 24 root 2 plus में रहे condition के according क्या है x जो है 1 से छोटा होना चाहिए तो 1 से छोटा कब होगा यहाँ पर minus लेना पड़ेगा हमें मैंने बताया ना कि plus minus 2 निकलेगा यहाँ से तो जाएगा minus का 24 root 2 अगर यहाँ पर आप ध्यान नहीं देऊगे तो आप इसको answer टिक कर लोगे लेकिन गलत हो जाएगा क्योंकि इस condition को आपको ध्यान में रखना है यह जो condition आपको दे रखा है यह condition इस पर आपको focus करना है अगर आप इसको टिक कर गे तो 1 से तो बहुत बढ़ा हो जाएगा हमें 1 से तो बहुत बढ़ा हो जाएगा तो हमें 1 से चोटा चाहिए था लेकिन 0 नहीं होना चाहिए था तो minus हमें लेना पड़ेगा यानि कि minus का 2 लेना पड़ेगा so option number हो जाएगा B minus का 24 root 2 तो जब भी आप question इस तरीके से solve करें जहाँ पर condition दिया रहे तो आप इसको एक बार दो बार copy पर लेकर घेर ले ताकि आपको ध्यान में रहे कि हमें इस condition को हर हाल में follow करना है अधर्वाज आप इतनी असान question को गलत कर पाएंगे